नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि Angular JS को कैसे इंस्टॉल करते हैं cPanel के सर्वर पे, ताकि आपका कॉस्ट सेव हो सके और शेयर्ड होस्टिंग के ऊपर आप आपका Angular JS application install run कर सके। तो इसके लिए हम स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। उसके पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि domain racer free SEO software launch कर रहा है, जो हमारे डोमेन रेसर के reseller and shared hosting customers को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलना, मिलने वाला है। वो सॉफ्टवेयर मार्केट में पाँच हज़ार रुपये से लेके सेवन थाउजेंड रुपीज़ तक मंथली कॉस्ट है, वो अभी हमारे डोमेन रेसर के कस्टमर्स को फ्री मिलने वाला है। So back to the domain racer and we will start Angular JS installation. So for that आपको यहाँ पे सबसे पहले सॉफ्टैकुलस डालना है और यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा सॉफ्टैकुलस ऐप इंस्टॉलर। यहाँ से आप आपका Angular JS install कर सकते हैं। तो लेफ्ट साइड में आप यहाँ पे डालिए Angular JS, तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा Angular JS का एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है इंस्टॉल now पे। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको पूछेगा domain name, तो उस domain name को जिस domain name पे आपको इंस्टॉल करना है उसका आपको डायरेक्टरी चूज करना है। और नेक्स्ट बात यहाँ पे आता है डायरेक्टरी। यहाँ पे कुछ गलतियाँ हो सकती है यूजर से, तो यहाँ पे केयरफुली हो जाइए। अगर यहाँ पे आप ब्लैंक रखोगे तो डायरेक्टली डोमेन पे इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप डायरेक्टरी यहाँ पे डालोगे, suppose A G Angular J S, A J suppose Angular J S हम डालते हैं, तो ये इस डोमेन के इस डायरेक्टरी में जाके इंस्टॉल होगा। तो ये थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लीजिए। अगर आपको नहीं रखना है कोई डायरेक्टरी, जस्ट ब्लैंक रखिए, तो डायरेक्टली डोमेन पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम डालते हैं Angular JS. ओके, तो यहाँ पे और एक चीज़ है, यहाँ पे कंसिडरेशन आता है कि original package versus just library में क्या डिफरेंस होता है। तो जस्ट लाइब्रेरी फाइल्स मतलब जैसे जे क्वेरी आप यूज़ करते हैं उस टाइप में एक सिंगल सी जे एस फाइल आपको वहाँ पे मिलेगी, उसको आपको इंटीग्रेट करना है और जे Angular JS का फाइल यूज़ करना है। ओके, और ओरिजिनल पैकेज का मतलब पूरा का पूरा Angular JS के फाइल्स इंस्टॉलेशन हो जाएंगे। तो इस केस में आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसमें से कौन सा मॉडल यूज़ कर रहे हैं। तो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए ओरिजिनल पैकेज के ऊपर मैं क्लिक करता हूं और click on install. Installation hardly तीन से पाँच सेकंड लेगा, तो इंस्टॉलेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं domain name के साथ में स्लैश में एंगुलर आ चुका है। तो जहाँ पे हमने इंस्टॉल किया एग्जैक्टली वहीं पे इंस्टॉलेशन हो चुका है। नाउ उसके बाद में हम जाते हैं cPanel में वेरिफिकेशन के लिए। ओके, जब हम cPanel में जाएंगे तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है फाइल मैनेजर, और याद रखो कि फाइल मैनेजर के अंदर आपको जाना है public underscore H T M L में। तो यहाँ पे अगर मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए एक फोल्डर बना है जिसका नाम है Angular JS।
क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देखिए ऑल फाइल्स, क्योंकि हमने ओरिजिनल चूज़ किया है तो इसलिए ऑल AngularJS का पैकेजेस डाउनलोड हो चुके हैं अपने सर्वर पे। न भी अभी एक लास्ट पॉइंट रहता है कि अगर आप एनजी इंस्टॉल कर, एनजी के बारे में यूज़ कर रहे हैं कुछ, तो ये आपको याद, याद रखना है कि होम स्लैश आपका cPanel का user name slash public underscore H T M L slash, अभी हमने इसको इंस्टॉल किया है AngularJS में, राइट। तो यहाँ पे आएगा AngularJS और फिर उसके अंदर जाएगा libraries and blah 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 blah. ये कॉन्सेप्ट की तरह ये वर्क होता है, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लीजिए। और आपको अगर कोई एडवांस लेवल का ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो इस वीडियो को देख के और गूगल में जाके आपको सर्च कर सकते हैं, क्योंकि हमारा काम है आपको सर्वर को कैसे बेटर यूज़ करना सिखाना। अगर आपको कुछ लगता है कि कोई क्वेरीज मिस हुई है या अगर आपको लगता है कोई क्वेश्चंस है तो आप कमेंट कीजिए ताकि हम आने वाले टाइम में आपके लिए नए वीडियोस बनाते रहें। धन्यवाद।